कि आपका कुश्चन है इफ एबी इस पैरलल टू एफ एफ एड़ सीडी इस पैरलल टू एफ ठीक है फाइंड एंगल एसी ए ठीक है तो हमें क्या फाइंड आउट करना है वी विल सी देट सबसे पहले इसने क्या बताया एबी एबी इस पैरलल टू एफ ठीक है फिर बताया सी डी इस पैरलल टू एफ तो क्या हो गया अब आपका दिस इस पैरलल टू दिस दिस इस पैरलल टू धे और इस पहले टू सीजल के लोगे तो सबसे पहले आपका भी ए और यह दोना पैलल में तो यह वाला टोटल एंगल कितना हो जाएगा हमारा same alternate interior angles तो same चीज़ हम लिखते हैं क्या हो जाएगा alternate interior angles तो हमारा क्या हो गया angle B A C is equal to angle A C D that is equal to 70 degrees that is our alternate interior angles तो total angle हमारे कितना हो गया I get 70 तो यह हो गया हमारा 70 degrees अगर यह दोनों parallel है तो क्या होगा same side of transfers क्सम क्या होगा 180 degrees same side of transfers is 180 degrees तो same चीज़ हम लिखते हैं angle F E C F E C plus angle कौन सा E C and D E C and D is equal to 180 degrees तो F E C कितना दे रखा उसने 130 degrees तो यह हो गया आपका 130 degrees तो यह हो गया आपका 130 degrees 180 degrees तो अब आपका E C D क्या हो जाएगा 180 degrees minus 130 degrees that is equal to 50 degrees तो यह वाला एंगल is your 50 degrees ठीक है now total यहां से लेके यहां तक total angle is 70 degrees जिसके अंदर from here to here is 50 degrees तो आपका कितना बच गया 20 degrees ठीक है that only we will write क्या है हमारा angle A C and D is equal to two angles A C and E A C and E plus angle E C and D तो A C D कितना है हमारा 70 degrees that is equal to A C E हमारा क्या है we have to find out A C E plus 50 degrees तो 50 degrees को left में लेकर आएंगे तो हमारा क्या हो जाएगा 70 degrees minus 50 degrees that is equal to angle A C E तो angle A C E कितना हो गया हमारा 20 degrees is your 20 degrees फड clot धistiर में लेकरा आएगा है a मन जरा रता है थैसा रते है